Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही खस्ता क्रिस्पी नमक पारे नमकीन वाले। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को हम व्हीट फ्लोर गेहूं का आटा इस्तेमाल करके बनाएंगे हेल्दी तरीके से। मैंने यहाँ पर तीन कप गेहूं का आटा निकाल के ली हूँ और हाफ कप सूजी बारीक वाला रवा और टेस्ट के हिसाब से डेढ़ चम्मच नमक। फ्रेंड्स, हमें हेल्दी बनाना है इसलिए मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा इस्तेमाल की हूँ और एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हमें हल्का सा क्रश करके ऐड करेंगे और एक चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर। अजवाइन और ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करके हम बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया सा चटपटा तीखा फ्लेवर आता है। इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे। नमक पारे हमारे खस्ता बन जाए इसके लिए हमें यहाँ पर पाव कप ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, थोड़ा थोड़ा ऑयल ऐड करके हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे। इस नमक पारे को आप मैदे का आटा इस्तेमाल करके बना सकते हैं। हमें थोड़ा सा हेल्दी बनाना है इसके लिए मैं यहाँ पर गेहूं का आटा इस्तेमाल करके बना रही हूँ। आटे में ऑयल ऐड करने के बाद हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे ताकि सभी आटे में ऑयल हमारे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से हमें आटे का मोइन लगा के लेना है। अगर सही क्वांटिटी में ऑयल बराबर से ऐड होता है तो इस तरह से आटे का मोइन तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से हमें चेक करके लेना है मुट्ठी बांधते हुए। आप इस तरह से बनाकर बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, टी टाइम में स्नैक्स के तौर पर खा सकते हैं घर पर बनाकर। फ्रेंड्स, अब हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए टाइट सा डो तैयार करके लेंगे। फ्रेंड्स, हमें आटे का डो ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा टाइट ही रखेंगे। देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए अच्छी तरह से हमें टाइट डो तैयार करके इसको हमें दो से तीन मिनट तक मसलते हुए मिक्स करके लेंगे ताकि सभी क्रैक्स निकल जाए। फ्रेंड्स, हमें हाथों को थोड़ा सा ऑयल लगाकर इस तरह से मसल कर हमें इसको आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रखेंगे ताकि आटा हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट होके सेट हो जाए। मैं जिस तरह से बना रही हूँ इस वीडियो को देखकर आप ज़रूर से बनाएं। इसको फ्राई करने के लिए बिल्कुल भी ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं होता। खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप कहीं सफ़र में जाते हैं या तो फिर टी टाइम में और बच्चों को टिफ़िन में स्नैक्स के तौर पर बनाकर दे सकते हैं। थोड़ा सा ऑयल लगा के हमें इसको अच्छी तरह से देखिए। दो से चार मिनट तक हमें इसको मसलते हुए मिक्स करके लेना है। वीडियो को स्किप किए बगैर पूरा देखिए। अगर आप कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा पूरा मेथड किस तरह से हमने बनाया है। फ्रेंड्स, अब मैं इसको पॉलीथीन के बैग में डालकर आधे घंटे के लिए रेस्ट पर रख दूंगी। मैं जिस तरह से बना रही हूँ, इस नमकीन नमक पारे को आप ज़रूर से बनाइए। आधा घंटा रखेंगे तो आटा हमारा अच्छी तरह से सेट हो जाता है। फ्रेंड्स, देखिए आधा घंटा हो चुका है। आटे का डो हमारे अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। आपको मैं बताऊंगी किस तरह से हमें नमकीन पारे बनाना है स्टेप बाय स्टेप। फ्रेंड्स, देखिए आटे को हमें दो पोर्शन में डिवाइड करके लेंगे। आप किस मुल्क से मेरा वीडियो देख रहे हैं मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइए। आपके कमेंट्स पढ़ना मुझे अच्छा लगता है। देखिए इस तरह से हमें थोड़ा सा आटे को मसल के लेंगे। फ्रेंड्स, आटा हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। अब मैं इसको देखिए दो पोर्शन में इस तरह से डिवाइड करके लूँगी। आधा आटा मैं साइड में रखूँगी। फ्रेंड्स, अब हमें इसमें से और दो हिस्से में डिवाइड करके लेंगे। थोड़ा सा हमें मसलते हुए इस तरह से आटे को तैयार करके लेना है। इस तरह से मसल कर हमें दोबारा से और डिवाइड करके लेंगे। देखिए इस तरह से हमें आटे का डो लेकर इसको थोड़ा सा घुमाते हुए सॉफ्ट करके लेंगे। सभी क्रैक्स हमें निकाल के लेना है। अब मैं आपको बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप नमकीन पारे किस तरह से बनाया जाता है। थोड़ा सा हमें सूखा आटा डस्ट करके जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से बेल के लेंगे। बस हमें थोड़ा बहुत ख्याल रखना है कि इसका साइज़ ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा पतला बन जाए। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से हमें बेलते हुए सभी तरफ इक्वल फ्लैट करके बेल के लेना है। आगे मैं आपको बताऊंगी इसका साइज़ किस तरह से रखना है। फ्रेंड्स, देखिए सभी तरफ हमें कॉर्नर्स पर थोड़ा ध्यान देते हुए इस तरह से बेल के लेंगे। सभी को हमें अच्छी तरह से बेलने के बाद देखिए इसका साइज़ मैं आपको बता रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह का इतना सा हमें रखना है। अब मैं इसको एक पिज़्ज़ा कटर की मदद से कट करके लूँगी। आप चाहे तो इसको छुरी की मदद से कट कर सकते हैं।
जितना हो सके उतना बेल के लेने के बाद बस हमें थोड़ा सा साइज़ पर ध्यान देना है। अब मैं इसको इस तरह से स्ट्रेट कट करके लूँगी। आधे इंच के साइज़ में हमें कट करके लेना है। सभी कंप्लीट हमें इस तरह से स्ट्रेट लाइन कट करने के बाद और दो से ढाई इंच पर हमें इस तरह से क्रॉस कट करके लेना है। मैं आपको बहुत ही इजी तरीका बताते हुए बना रही हूँ। अगर आप इस वीडियो को देखकर बनाएंगे तो आपको बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड्स, अब मैं इसको एक चम्मच की मदद से इस तरह से निकाल कर लूँगी। फ्रेंड्स, देखिए इस तरह से हमें थोड़ा सा प्रेस करते हुए निकाल के लेना है। अगर हम इसको एक एक पीस में निकाल के लेंगे तो आसानी से निकल नहीं पाएंगे और टेढ़े मेढ़े होकर टूट जाएंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको सीक्रेट ट्रिक बताऊंगी। इसको फ्राई करने के वक्त हमें ऑयल में ऐड करके हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे तो बिल्कुल सेपरेट हो जाएंगे आसानी से। आगे मैं आपको बताऊंगी। देखिए, सभी नमक पारे को मैं इस तरह से चम्मच की मदद से निकाल कर ले रही हूँ। साथ ही साथ मैंने कढ़ाई में ऑयल ऐड करके गर्म होने रख दी हूँ। थोड़ा सा नमक पारा ऐड करके हमें चेक करना है ऑयल के टेम्परेचर को। देखिए, ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हमें नमक पारे ऐड करके इसको हल्का हल्का चम्मच से हिलाते रहेंगे इस तरह से। अगर हम इस तरह से हल्का हल्का हिलाएंगे तो नमक पारे हमारे अच्छी तरह से सेपरेट होकर फ्राई हो जाएंगे। देखिए कितने अच्छी तरह से सेपरेट हो चुके हैं। इस तरह से हमें लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक फ्राई करके लेना है। नमक पारे हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसको निकाल के लूँगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए। सभी नमक पारे मैं इस तरह से फ्राई करके लूँगी। मैं आपको और एक स्टेप बता रही हूँ। देखिए, इस तरह से हमें आटे का डो लेकर जितना हो सके उतना पतला बेल कर लेंगे। बस हमें थोड़ा सा ख्याल रखना है, इसका साइज़ हमें ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा पतला बेलना है। बाकी वाले सभी नमक पारे मैं इसी तरह से फ्राई करके ले रही हूँ। फ्रेंड्स, देखिए सभी नमक पारे हमारे अच्छी तरह से खस्ता क्रिस्पी करारे फ्राई हो गए हैं। मैं आपको कट करके बताऊंगी। अगर हम इस तरह से बनाकर एक महीने तक रखेंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको कट करके बता रही हूँ कितने खस्ता बन गए हैं। हर एक नमक पारा हमारा अच्छी तरह से खस्ता क्रिस्पी बन गए हैं। देखिए, फिर मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.